Hey dear students, welcome back to lecture 7 of our chapter 1 that is advertising media. जब हम बात करते हैं Advertising Media के अंदर, ये हमारा जो आज का लेक्चर होने वाला है, जो कि हम बात करने वाले हैं बच्चों मीडिया रिसर्च के बारे में, उसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है। अगर आपको याद होगा सेमेस्टर 3 जब हमने Advertising पार्ट 1 किया था, उसमें मीडिया रिसर्च के ऊपर काफ़ी डिटेल में हमने पढ़ा था। क्या होता है मीडिया रिसर्च, सिंपल टर्म्स में, एकदम आसान शब्दों में अगर आपको समझना है बच्चों, तो मीडिया रिसर्च का मतलब होता है मुझे जिस किसी भी मीडिया यानी माध्यम से अपना Advertising करना है। अब ये माध्यम क्या है? Television, radio, newspaper, magazine, outdoor advertising, transit advertising, या फिर हमारा फिल्म और सिनेमा Advertising, या हमारा इंटरनेट डिजिटल मीडिया Advertising. जो भी तरीका है हमारे Advertising का, सबसे पहले तो उसकी रीच कितनी है। रीच यानी कि सबसे ज़्यादा यूज़र्स किसके हैं, सबसे ज़्यादा कौन सी फ्रिक्वेंसी में कौन सा मीडिया यूज़ किया जाता है। ये सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट, अपने सर्विसेज की या अपने आइडियाज़ की Advertising जो है वो करते हैं। तो आज जो हम पढ़ेंगे इस इंपॉर्टेंस के बारे में मीडिया रिसर्च के ऊपर। तो जैसे मैंने आपको बोला, media research is concerned with advertising reach, यानी Advertising कितने लोगों तक पहुंचता है, कितने नंबर ऑफ टाइम्स उसकी फ्रीक्वेंसी है और उसका इफेक्ट क्या होता है, यानी कि क्या वो एंड रिजल्ट जनरेट कर रहा है मेरे लिए, क्या Advertising की वजह से आउटपुट जनरेट होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Media research attempts to find out the most suitable medium or media mix that would be effective in communicating the advertising message. क्या मैं एक मीडिया का इस्तेमाल करूं या मैं एक से ज़्यादा मीडिया का इस्तेमाल कर सकती हूँ? मुझे टेलीविज़न पर भी अपना ऐड देना है, मुझे रेडियो पर भी अपना ऐड देना है, न्यूज़पेपर में भी देना है। इसको हम बुलाते हैं मीडिया मिक्स, जहाँ पर मल्टीपल चैनल्स का आप इस्तेमाल करते हैं Advertising पर्पस के लिए। अब हम बात करेंगे role of media research can be stated as follows. क्या रोल प्ले करती है मीडिया रिसर्च? सबसे पहले आती है हमारे टारगेट ऑडियंस के लिए। तो मीडिया रिसर्च हेल्प करती है। देखो, हर एक प्रोडक्ट हर एक कंज्यूमर के लिए नहीं होता है, इसी तरीके से हर एक एडवर्टाइजमेंट सारे कंज्यूमर्स के लिए नहीं होता है। ये सिर्फ और सिर्फ आपके टारगेट ऑडियंस तक पहुंचना ज़रूरी है। तो मीडिया रिसर्च हमारी हेल्प करती है ये समझने में कि हमारे जो रीडर्स हैं उनका प्रोफाइल क्या है, लिसनर्स के, व्यूअर्स का क्या प्रोफाइल है। टारगेट ऑडियंस का प्रोफाइल जो है वो डेटा पे होता है। कौन सा डेटा, यानी कि मेरा जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट कौन सी एज के लोगों के लिए है, क्या इनकम ग्रुप के लिए है, क्या ऑक्यूपेशन होना चाहिए, उनके बाइंग पैटर्न्स कैसे है, और दूसरे डेमोग्राफिक सोशियोग्राफिक डिटेल्स का भी होना बहुत ज़रूरी है जब मैं बात करती हूँ अपने टारगेट ऑडियंस की। Such profile helps to draft effective ad messages to the target audience. अब अगर मुझे पता है कि मैं जो चीज़ बेचना चाहती हूँ उसके लिए मेरी टारगेट ऑडियंस कौन है, डेफिनेटली किड्स है। अगर किड्स है तो ये प्रोडक्ट किड्स तो नहीं खरीदेंगे, खरीदेंगे उनकी मम्मियाँ। तो इन मम्मियों को हमको क्या करना है, कन्विंस करना है, उस हिसाब से हमारा ऐड जो है वो बनना चाहिए। तो हमारे ऐड का रीच जो है वो मम्मीज तक होना चाहिए।
फिर आता है selection of media. Media research ने हमको कस्टमर, हमारे कस्टमर्स के, हमारे टारगेट ऑडियंस के प्रोफाइल समझा दिए। अब Media Research के जरिए हम मोस्ट सूटेबल मीडिया को सिलेक्ट करेंगे, या मीडिया मिक्स का भी ऑप्शन है जो कि हम सिलेक्ट कर सकते हैं। डिपेंड करता है प्रोडक्ट क्या है, प्रोस्पेक्ट्स यानी कि हमारे कस्टमर्स कौन है, हमारा एड बजट क्या है, उसके बेसिस पर हम अपना मीडिया सिलेक्ट करते हैं। Advertiser will select that media which has maximum readership और व्यूअरशिप और listenership of the target audience. उस मीडिया को सिलेक्ट किया जाएगा जिस मीडिया को सबसे ज़्यादा रीडरशिप मिलती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे न्यूज़पेपर में अपना ऐड देना है तो कौन सा न्यूज़पेपर सूटेबल है? टाइम्स ऑफ इंडिया है, मुंबई मिरर है, किस में अपना ऐड प्लेस करना है? व्यूअरशिप, कौन सा टेलीविज़न चैनल सबसे ज़्यादा देखा जाता है, कौन सा रेडियो का, अ, चैनल है जिसको सबसे ज़्यादा सुना जाता है, उसी के बेसिस पर मैं अपना क्या डिसाइड करूंगी, अपना मीडिया डिसाइड करूंगी। Booking of time and space. अब मीडिया प्लानिंग के अंदर क्या होता है, हमको एक टाइम और स्पेस जो है वो बुक करना होता है। यानी कि मेरा जो ऐड है हाउस वाइफ के लिए है तो वो शाम के आठ बजे से लेकर शाम के आठ बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक क्या होना चाहिए, कंटिन्यूसली एक पर्टिकुलर चैनल पे जिसकी व्यूअरशिप ज़्यादा है उसके ऊपर क्या होना चाहिए, डेली सोप्स के बीच में मेरा ऐड जो है वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए। इस तरीके से मीडिया प्लानिंग काम करती है। किसके लिए, जब हम बुक करते हैं टाइम और स्पेस अपने मीडिया में। नेक्स्ट है importance to media owners. Media research जो है वो मीडिया ओनर्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है to improve the programmes और editorial contents so as to increase listenership, viewership and readership. अब जब ये हमको पता चलता है कि एक पर्टिकुलर चैनल जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है तो अल्टीमेटली हर कोई क्या करेगा, उस मीडिया का इस्तेमाल करते हुए उस पर्टिकुलर चैनल के ऊपर अपना ऐड जो है वो प्लेस करेगा। अब मीडिया ओनर्स को इससे क्या पता चलता है, जो पर्टिकुलर जैसे कि रेड एफएम पर, रेड एफएम 92.3, 98.3, ये सारे जो हमारे चैनल्स होते हैं, तो मुझे पता है 98.3 बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन 92.4 अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो अल्टीमेटली मैं क्या करूंगी, 92.4 की लिसनरशिप के ऊपर ज़्यादा काम करूंगी, वहाँ और अच्छे प्रोग्राम्स को इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करूंगी जिससे कि उस चैनल की व्यूअरशिप, उस चैनल की लिसनरशिप जो है वो बढ़ जाए। तो इस तरीके से मीडिया ओनर्स के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होता है हमारा media research. It also helps the media owners to fix charges for their time and space that would be used by the advertisers. तो यहाँ पर मीडिया ओनर्स को पता है कि हमारा कौन सा चैनल का कौन सा प्रोग्राम सबसे ज़्यादा चलता है, तो उस शो के दौरान अगर आपको एड प्लेस करना है तो वहाँ पर हमारे चार्जेस जो है वो एक पर्टिकुलर चार्जेस आपको सेट करने होते हैं। For example, if the research indicates that the program has increased the viewership by 50%, media may increase the charges to be paid by the advertiser. एक पर्टिकुलर प्रोग्राम जिसकी व्यूअरशिप 50% बढ़ गई है, टीआरपी हम जिसको कहते हैं, अगर किसी शो की टीआरपी ज़्यादा है और उसके बीच में अगर आप ऐड अपना प्लेस करना चाहते हो तो वहाँ पर ऐड के जो एडवर्टाइजर को पैसे देने होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो सकते हैं।
Sponsorship of programs. It helps the advertiser to select a particular program for sponsorship, यानी एक पर्टिकुलर प्रोग्राम को हम स्पॉन्सरशिप के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। एडवर्टाइजर में select the sponsorship of that program which is of interest to the target audience, जो कि टारगेट ऑडियंस के काम की होगी। नेक्स्ट है बेनिफिट टू ऑडियंस। अब मीडिया रिसर्च का बेनिफिट ऑडियंस को क्या मिलता है? ऑडियंस अपने बेटर एडिटोरियल्स प्रोग्राम्स जो है मीडिया ओनर्स के जरिए, मीडिया ओनर्स हर एक एफर्ट करते हैं कि अपने कंटेंट के ऊपर क्या कर सके, इंप्रूव कर सके। तो जब मीडिया ओनर्स इंप्रूव करते हैं अपने कंटेंट को, तो ये पर्टिकुलर कंटेंट का फायदा जाता है हमारी ऑडियंस को। Media owners try to improve their programs or editorials so as to capture the attention of large number of readers, listeners, viewers. Media owners क्या करते हैं, उनको पता है कि कौन सा प्रोग्राम हमारा अच्छा चल रहा है, तो और उसकी व्यूअरशिप बढ़ाने के लिए उस कंटेंट को और ज़्यादा एनहांस करते हैं। This would bring them more advertising revenue, जिससे कि और ज़्यादा Advertising रेवेन्यू जो है मीडिया ओनर्स के पास जनरेट होता है। बेनिफिट टू मीडिया प्लानर्स। अब मीडिया जो प्लानिंग करते हैं कौन सा मीडिया सेलेक्ट होना चाहिए, उनका क्या फ़ायदा है। मीडिया प्लानर्स के लिए बहुत बड़ी हेल्प हो जाती है to understand the ratings of the various programs on TV channels and on radio through TRP. यानी कि टीआरपी की रिपोर्ट जनरेट होती है, टेलीविजन रेटिंग पॉइंट्स हम जिसको कहते हैं। किसी शो की टीआरपी ज़्यादा है तो हमको पता है कि कौन सा प्रोग्राम अच्छे से रन हो रहा है। Again, it helps them to understand the circulation trends of newspapers and magazines through Audit Bureau of Circulation reports. तो इससे फ़ायदा क्या होता है, उनकी मदद होती है जितने भी सर्कुलेशन ट्रेंड्स होते हैं न्यूज़पेपर के, मैगजीन्स के, यानी कि एक पर्टिकुलर न्यूज़पेपर सबसे ज़्यादा पढ़ा जाता है, तो ये एबीसी जो है वो इस रिपोर्ट को वेरीफाई करती है क्या वाकई में एक पर्टिकुलर न्यूज़पेपर ज़्यादा पढ़ा जाता है, क्या वाकई में एक पर्टिकुलर टेलीविजन शो बहुत ज़्यादा अच्छा चल रहा है जिसकी टीआरपी बहुत ही हाई नंबर पर चल रही है। तो एबीसी का काम होता है इन पर्टिकुलर चीज़ों के ऊपर ध्यान देना। Benefit to research organization. Media research enables the research organizations such as Indian Marketing Research Bureau, AC Nielsen Research Agency and others to keep their activities moving in the right direction. एक बार रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस क्या मदद करती है, उनको क्या बेनिफिट होता है, हमको पता चल गया है कि कौन से प्रोग्राम्स किस, किस डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो बस हमको भी एक सही दिशा मिल जाती है अपने एडवर्टाइजर्स के लिए। तो इस तरीके से मीडिया रिसर्च जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करता है। हमारे एडवर्टाइजर्स के लिए अलग बेनिफिट है, ऑडियंसेस के लिए अलग बेनिफिट्स है, मीडिया रिसर्च ओनर्स के लिए अलग बेनिफिट है, तो कई सारे लोगों के लिए बेनिफिशियल होता है हमारा मीडिया रिसर्च। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर बच्चों, जो कि है हमारा एबीसी यानी Audit Bureau of Circulation. ABC Audit Bureau of Circulation, जिसकी शुरुआत हुई है यूएसए में 1914 में। लेटर ऑन वो धीरे धीरे दूसरे कंट्रीज में स्प्रेड होने लग गया। तो एबीसी का एग्जिस्टेंस जो है वो अभी प्रेजेंटली 26, 26 देशों में है, कंट्रीज में है। ABC in America was sponsored by local and national advertisers, advertising agencies, newspaper and magazine publishers. तो जिन्होंने मिलकर इसको स्पॉन्सर किया है वो कौन है? लोकल और नेशनल एडवर्टाइजर्स है, वहाँ के Advertising एजेंसीज है, न्यूज़पेपर्स और मैगजीन के पब्लिशर्स भी है।
It was started to protect the interest of advertisers, ad agencies and publishers, as some newspapers and magazine publishers published and circulated wrong and exaggerated circulation figures of their publication to induce advertisers to advertise in their magazines and newspaper. जैसे मैंने आपको अभी अभी ABC के बारे में बताया, इनका काम क्या है बेसिकली एडवर्टाइजर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, एजेंसीज के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, पब्लिशर्स को प्रोटेक्ट करना। किसी ने बोल दिया हमारा न्यूज़पेपर जो है वो टॉप नंबर 1 पोजीशन पर है, देखो इतने लोग हमारे न्यूज़पेपर को पढ़ते हैं, इतने लोग हमारे मैगजीन्स को पढ़ते हैं, तो सिर्फ हवा में बात करके काम नहीं चलेगा, आपको वो फिगर शो करना पड़ेगा कितने नंबर ऑफ व्यूअर्स है, कितने नंबर ऑफ रीडर्स है, कितने नंबर ऑफ लिसनर्स है। ये सारा डेटा जब आप देते हो एबीसी के पास, एबीसी इन फिगर्स को वेरीफाई करता है, तभी जाकर अप्रूवल मिलता है कि ओके एबीसी ने बोल दिया कि एक्स वाई जेड न्यूज़पेपर जो है उसकी रीडरशिप सबसे ज़्यादा है। तो इस तरीके से कोई भी आपको फेक इन्फॉर्मेशन नहीं देगा, वरना एडवर्टाइजर को अगर बोला जाए कि एक्स वाई जेड न्यूज़पेपर सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं, आपने उसके अंदर ऐड दे दिया, फिर आपको पता चला कि ये न्यूज़पेपर तो कोई पढ़ता ही नहीं है, तो अल्टीमेटली यहाँ पर एडवर्टाइजर का नुकसान होता है। इसीलिए एबीसी सर्कुलेशन जो है इन सारे फिगर्स की जांच पड़ताल करती है, सही से डिटेल में गो थ्रू करती है उनके दिए गए फिगर्स को। Bureau is managed by board of directors consisting of representatives from the publisher, agency and advertiser. अब क्योंकि ये जो है एडवर्टाइजर्स, एड एजेंसीज और पब्लिशर्स ने मिलकर बनाई है, इसीलिए इनके एक एक रिप्रेजेंटेटिव को मिलाकर हमने एबीसी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को चुना है। मेजॉरिटी ऑफ द रिप्रेजेंटेटिव्स जो है वो एडवर्टाइजर्स से होते हैं, because they are more affected by wrong circulation figures. Advertisers सबसे ज़्यादा अफेक्ट होते हैं जब रॉन्ग सर्कुलेशन फिगर्स उनको दिया जाता है, इसीलिए ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में एडवर्टाइजर्स जो है इनके रिप्रेजेंटेटिव्स ज़्यादा होते हैं। Only those publishers whose publications are paid by the readers can become the members of this bureau. अब इस ब्यूरो का अगर मेंबर बनना है किसी भी पब्लिकेशन को, तो वो पब्लिकेशन पेड होना चाहिए। अगर पेड पब्लिकेशन है तो डेफिनेटली उसके मेंबर्स आप बन सकते हो। किसके? ब्यूरो के। Those publications which are distributed on free basis cannot become the members of ABC. तो ABC के मेंबर्स नहीं बन सकते जो अपने पब्लिकेशन को फ्रीली ऑडियंसेस तक पहुंचाते हैं। There is no restriction on the ad agencies becoming its members. और एड एजेंसी के भी मेंबर अगर चाहे, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, वो भी क्या हो सकते हैं, ABC के मेंबर्स बन सकते हैं। अब इनका फंक्शन क्या है? जितने भी सर्कुलेशन फिगर्स होते हैं जो कि मेंबर पब्लिशर्स इनको देते हैं, सबमिट करते हैं, उसको ऑडिट करने का काम एबीसी का होता है। सर्कुलेशन फिगर्स जो मिलते हैं उसको ऑडिट करते हैं, यानी कि क्रॉस वेरीफाई करते हैं, चेक करते हैं कि आपने जो डेटा मुझे दिया है वो सही है या नहीं है। It sets standards of reporting for the publishers. किस तरीके की रिपोर्टिंग होनी चाहिए इसके लिए एक स्टैंडर्ड बनाया जाता है, तो वो स्टैंडर्ड को सेट करने का काम भी एबीसी का है। It disseminates the information of circulation figures to its member agencies and advertisers.
डिसेमिनेट्स का मतलब होता है ये इन्फॉर्मेशन जो है वो क्या करते हैं, मेंबर पब्लिशर्स के साथ, Advertising एजेंसीज के साथ, एडवर्टाइजर्स के साथ ये इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं। क्या करते हैं, शेयर करते हैं। जो भी सर्कुलेशन फिगर हमारे पास आया है अभी एडवर्टाइजर्स को, एड एजेंसीज को, पब्लिशर्स को देने का काम जो है वो किसका है, एबीसी का है। तो इस तरीके से ये तीन इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है वो एबीसी परफॉर्म करती है। अब एबीसी मेंबरशिप के एडवांटेज क्या है पब्लिशर्स के लिए अगर हम देखें तो circulation recognition provides authentic proof of the actual circulation. जो पब्लिशर्स होते हैं उनका बेनिफिट क्या है कि आपको ऑथेंटिक यानी कि रियल डेटा मिल रहा है, किसी भी तरीके से वो फेक इन्फॉर्मेशन नहीं हो सकती है। Helps to determine ad rates and solicit in advertising business, which is the main revenue for the print media. तो प्रिंट मीडिया के लिए जो सबसे ज़्यादा मेन रेवेन्यू सोर्सेज जो जनरेट होती है उसके फ़ायदा क्या होता है, एड रेट्स जो है, कौन सी एड का कितना रेट्स जो है वो चार्ज होना चाहिए, वो इन्फॉर्मेशन उनको मिलती है। एडवर्टाइजर के लिए क्या फ़ायदा है, एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन होती है, ऑथेंटिक फिगर्स होते हैं जिसके ऊपर आप डिपेंड हो सकते हो। ऐसे फिगर्स होते हैं न्यूज़पेपर्स के, पीरियोडिकल्स के, जो कि ऑडिट करते हैं हमारे ABC. Protects the interest of advertisers by providing correct data. अब क्या करती है, एडवर्टाइजर्स को सही डेटा देती है जिससे कि एडवर्टाइजर्स नुकसान में नहीं होते हैं। एड एजेंसी के लिए क्या फ़ायदा है, स्टैंडर्ड सेट करती है रिपोर्टिंग सर्कुलेशन फिगर्स में पब्लिशर्स के लिए, जिससे कि एजेंसी जो है वो भी क्या कर सके, सर्कुलेशन फिगर्स को ऑडिट कर सके, which can be used for media planning. तो फर्दर मीडिया प्लानिंग के लिए एबीसी के जरिए हमारी एड एजेंसीज भी क्या करती है, ऑडिट सर्कुलेशन फिगर्स जो है वो उनका हेल्प करता है। In India the ABC was started in 1948। India में कब चालू हुआ, 1948 में एबीसी स्टार्ट हुआ और उसका हेडक्वार्टर जो है वो बॉम्बे में है। It has its own field force that collects circulation figures of its member publishers by contacting newspapers and magazine distributors. इन्होंने अपने खुद की एक मेंबर की टीम बनाई हुई है जो कि सर्कुलेशन फिगर्स को क्या करते हैं, newspapers and magazine publishers के जरिए अपने पास इन फिगर्स को जो है वो कलेक्ट करते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। Now some of the important facts of ABC India. It is to be noted that there are nearly 25,000 publications in India. यानी कि इंडिया में पब्लिकेशंस कितने हैं, 25,000, जिसके अंदर हर कोई इंक्लूड होता है। आप बुलेटिन्स की बात कर लीजिए, आप पब्लिसिटी जर्नल्स की बात कर लीजिए, फिक्शंस हो गए, स्कूल कॉलेज की मैगजीन्स हो गई, इन सबको मिलाकर हमारे पास करीब करीब 25,000 पब्लिकेशन है हमारे इंडिया में। सिर्फ 1.3% of the total publications in India are the members of ABC. इस 25,000 के सिर्फ और सिर्फ 1.3% जो है वो क्या है, एबीसी के मेंबर्स है। क्या है, एबीसी के मेंबर्स हैं। However, in terms of circulation, its member publications contribute 59% of total all India press circulation. यानी ये जो सर्कुलेशन फिगर्स जो रिफ्लेक्ट करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं, वो कितना करते हैं, 59%। यानी ये 1.3% जो है वो क्या करते हैं, 59% का कंट्रीब्यूशन जो देते हैं ऑल इंडिया प्रेस सर्कुलेशन को। Now it publishes every 6 month, हर 6 महीने में क्या होती है ये एबीसी की सर्कुलेशन फिगर्स आती है, जैन से लेके जून तक और जुलाई से लेके दिसंबर तक। Audited circulation figures of its member publications. Then from a modest beginning it has grown to remarkable proportion. एक बहुत ही सिंपल तरीके से इन्होंने क्या किया था, अपनी शुरुआत की थी और आज काफ़ी अच्छे मुकाम पर पहुंच गए हैं। ABC's membership today includes 411 publishers of national and regional importance. तो कितने पब्लिशर्स तक पहुंच गए हैं हम, 411 पब्लिशर्स, जिसके अंदर नेशनल और रीजनल दोनों ही इंक्लूड है। 151 Advertising एजेंसीज हो गई और 51 एडवर्टाइजर्स है। 20 new agencies and associations connected with print media and advertising. तो दो, 20 जो है वो नई एजेंसी आ गई है जो कि किससे रिलेटेड है, प्रिंट मीडिया और Advertising से। And it covers most of the major towns in India. तो हमारे इंडिया के कई सारे मेजर टाउन्स को भी क्या किया है, इसमें कवर किया गया है। तो ये कुछ हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट देखा है हमारे एबीसी इंडिया के बारे में। हमने यहाँ बात की है इंडिया के बारे में, जिसका हेडक्वार्टर एबीसी का है हमारे बॉम्बे में। तो यहाँ पर बच्चों आज का जो हमारा लेक्चर है वो कंप्लीट होता है। मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पर हम दूरदर्शन के कुछ कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में पढ़ेंगे। Till then stay tuned to our channel. Thank you very much.